नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। आशा करती हूँ आप सभी खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ class 12th के पेंटिंग फाइन आर्ट वाले स्टूडेंट्स के लिए टर्म सेकंड का model test paper जो कि इशू किया है DoE ने। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, फर्स्ट टर्म का एग्ज़ाम बोर्ड का आपका हो चुका है, जो आपका एक घंटे का था और पंद्रह नंबर का थ्योरी उसमें आपसे पूछी गई थी और सत्तर नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है, तो पैंतीस नंबर की प्रैक्टिकल आपकी फर्स्ट टर्म में हो चुकी है। सेकेंड टर्म में पंद्रह नंबर की थ्योरी आपकी रहती है और पैंतीस नंबर का प्रैक्टिकल आपका रहता है। सेकेंड टर्म में थ्योरी के पंद्रह नंबर को किस तरह से डिवाइड किया हुआ है, किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, सॉल्यूशन के साथ इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ। तो दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दें। फर्स्ट टर्म की तरह ही इस वाले टर्म में भी आपका सेकेंड टर्म का पेपर एक घंटे का होगा, पंद्रह नंबर का होगा। टोटल छः क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और सभी क्वेश्चन को करना कंपलसरी होगा। क्वेश्चन नंबर एक, दो, तीन और चार दो नंबर के होंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच तीन नंबर का होगा और क्वेश्चन नंबर छः चार नंबर का होगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन की और उनके आंसर्स की। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, name two famous sculpture and their artwork that reflects the condition of poor peoples in India at the time. दोस्तों, यहाँ पर आपसे दो प्रमुख मूर्तिकारों के नाम पूछे हैं और उनका काम आपसे पूछा है जिसके अंदर दिखाता है भारत में गरीबों को। मतलब ऐसा काम दिखाना है या बताना है जो भारत की गरीबी को दिखाता है या भारत के गरीब लोगों को दिखाता है। तो इसके अंदर आपका राम किंकर बैज जो कि मूर्तिकार हैं तो उनका संथाल परिवार आ सकता है। डीपी राय चौधरी का आपका श्रम की विजय लेबर वाला जो एक मूर्ति शिल्प है वो भी आ सकता है। तो इसी तरह के कुछ मूर्ति शिल्पों के बारे में तुम्हें यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर दो है, name two graphic prints from your course of study which shows composition based on human figures और also write about the name of the method and material used by making these prints. तो आपको दो ग्राफिक प्रिंट्स के नाम बताने हैं जो कि आपके कोर्स में हैं और जो ह्यूमन फिगर पर बने हुए हैं, और उसमें आपको वो फिगर्स जो बनाए हैं ग्राफिक आर्टिस्ट ने, उसके अंदर उन्होंने कौन सी प्रिंट मेकिंग कला और कौन से मेथड को यूज़ किया है वो बताना है।
नेक्स्ट है आपका, who was the father of folk renaissance in India who travelled to the countryside of Bengal to learn from the folk artisans the expressive power of their lines to create an alternative vision of modern Indian identity in art. Name the artist and describe his work on the basis of at least 4 elements of art. तो यहाँ पर लोक कला से प्रेरित या लोक कला के पिता जिन्होंने बंगाल कला का अवलोकन किया, बंगाल कला से सीखा, उनकी लाइन आधुनिक कला से प्रेरित मानी जाती है, उनके बारे में बताना है और उनके काम के आधार पर यानी कि उनके चित्रों के आधार पर चार कला के तत्व, उनकी कला के चार तत्वों को बताना है। तो यहाँ पर बात हो रही है यामिनी रॉय की, जो कि लोक कला के पिता कलाकार कहे जाते हैं और बंगाल कला से प्रभावित हैं। उनकी लाइनों में जो सशक्तता है, जो, अ, प्राण जीवंतता है, उसके बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है। ये वाला क्वेश्चन भी आपका दो मार्क्स में है। क्वेश्चन नंबर फोर है, Raja Ravi Varma mastered the style of academic realism and use it to depict scenes from popular epics like the Ramayana and Mahabharata. The paintings on epic become so popular that many of them were copied as oleograph and were sold in market and entered people homes as calendar images. यहाँ पर बात हो रही है राजा रवि वर्मा के बारे में, जो कि यथार्थवाद के प्रणेता रहे हैं, जिन्होंने भारत में सबसे पहले रियलिज्म यानी कि यथार्थवाद पर आधारित कला बनाई है, जिनके जो कला, अ, इन जिनके जो चित्र हैं वो प्रभावित रहे हैं पौराणिक कथाओं से, रामायण और महाभारत की कथाओं से, और वो इतने ज़्यादा पॉपुलर आर्टिस्ट थे और उनके चित्र इतने ज़्यादा पॉपुलर थे कि ओलियोग्राफ में जितनी भी कॉपी वो करते थे, जितने भी प्रिंट वो निकालते थे, वो सभी के सभी जल्दी से जल्दी सेल हो जाते थे और हर किसी के घर में एज अ कैलेंडर लगाए जाते थे। तो हमको यहाँ पर बताना है based on it its compositional arrangement why do you like और डिसलाइक द पेंटिंग। तो आपको बताना है कि आप उनकी कला को या उनके संयोजन के सिद्धांतों पर आधारित कला को क्यों तो पसंद करते हो और क्यों ना पसंद करते हो।
इसके साथ आपको एक और क्वेश्चन दिया गया है। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं आता है आपको तो आप सेकंड क्वेश्चन कर सकते हैं, जो है describe our Indian national flag. इसको आप दो तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। फर्स्ट तो सिग्निफिकेंस ऑफ कलर्स यानी कि ट्राई कलर्स के सिंबॉलिक इंटरप्रिटेशन आपको बतानी है, और दूसरा अशोक चक्र जो कि तिली हैं, 24 तिलियां हैं जो, उसके बारे में आपको बताना है। इन दोनों में से कोई एक प्रश्न आपको करना है और ये भी 2 नंबर में है। क्वेश्चन नंबर 5 जो कि केस बेस होने वाला है, ये 3 नंबर का है और यहाँ पर भी 2 क्वेश्चन आपको दिए गए हैं जिसमें से कोई एक क्वेश्चन आपको करना है। In this painting 3 women are portrayed in the center of the picture, plain with yellow, white and red sarees, placed within the background of trees and nature. A dark black and brown portrayal of a woman behind the tree seems to be in a resting mood, also catches the eyes of the viewers. तो ये एक चित्र है जिसके अंदर 3 महिलाएं सेंटर में खड़ी हैं, एक पीछे पेड़ के पीछे छुप करके उनकी बातों को सुन रही है। तो ये है हल्दी पीसने वाले चित्र किसका? अमृता शेरगिल का। तो सबसे पहले आपको क्या है, identity and name of the artist. सबसे पहले यही बताना है कि अमृता शेरगिल का चित्र है और चित्र का नाम है अमृता, और सॉरी हल्दी पीसने वाली। Second, name the painting and the common spice depicted in it. जो भी इसके अंदर मसाला डाला हुआ है अमृता शेरगिल ने, उसको आपको यहाँ पे बताना है। तीसरा, does the massive power of rural womens reflect in the subject matter of the painting, explain logically with your artistic point of view. चित्र के कलात्मक पहलुओं के आधार पे आपको रूरल यानी कि ग्रामीण महिलाओं की जो वहाँ पे बात हो रही है, जो आ, आ, चित्र में कलाकार ने दिखाने का प्रयास किया है, उसके बारे में यहाँ पर आपको बताना है। अगर आप इस चित्र को नहीं समझ पाए हैं या इस चित्र का आ, को एक्सप्लेन करने में आपको प्रॉब्लम है तो इसके साथ आपको और में एक क्वेश्चन पूछा गया है जो है the painting shows a faceless figure with soft flowing drape of the blue bordered white, uh, sari that is adorned by a female figure. She is crying a sick person protectively on her lap. The figure of this female acquires a certain monumentality and the stature of the universal mother, while the figure of the man is vulnerable and lies in her lap. ये है मदर टेरेसा चित्र।
जिसके अंदर तीन महिलाएं हैं और एक युवा पुरुष है। बीच वाली महिला एक युवा पुरुष को अपने गोद में लेकर के पड़ी हुई है, उसके पैर दूसरी महिला तक जा रहे हैं। जो आ, फेस है उसकी डिटेलिंग यहाँ पे कलाकार ने नहीं की है, तो उस चित्र की डिटेलिंग यहाँ पर आपको करनी है, उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो पेंटिंग का नाम बताना है और आर्टिस्ट का नाम बताना है। पेंटिंग का नाम है मदर टेरेसा एंड आर्टिस्ट हैं एम एफ हुसैन। इसी तरह से इस पेंटिंग्स के बारे में और चीज़ें जो पूछी गई हैं यहाँ पर उनको बताना रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, write an essay on Bengal school of art based on the following parameters. तो बंगाल स्कूल की कला पर जो पैरामीटर्स इन्होंने दिए हैं उसके आधार पर एक ऐसे निबंध आपको लिखना है। तो ओरिजिन एंड डेवलपमेंट यानी कि उद्भव और विकास, आर्टिस्टिक फीचर्स यानी कला की विशेषताएं, the use of Indian themes to promote Indian revivalism in art यानी कि भारतीय कला को प्रमोट करने के लिए जो भी तत्वों का प्रयोग यहाँ बंगाल शैली में किया गया वो, name your favourite artist and describe his art work. Bengal शैली के अपने किसी भी पसंदीदा कलाकार के बारे में बताना है और उनके वर्क को डिस्क्राइब करना है। तो दोस्तों ये थे आपके छः क्वेश्चन जो कि पूछे गए हैं दो, तीन और चार मार्क्स में। अभी मैं आपको बताने वाली हूँ कि marking scheme में आप कितना लिखोगे तो आपको कितने मार्क्स मिलेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं marking scheme की। तो सबसे पहला क्वेश्चन है जिसके अंदर आपसे मूर्तिकार के मूर्ति शिल्प के बारे में पूछा है। तो अगर आप नाम बताते हो दोनों मूर्तिकार के तो आपको दोनों का आधा आधा मार्क्स करके एक नंबर मिलेगा। फिर अगर तुम उनका आर्ट वर्क भी बता देते हो तो उस पर आपको आधा आधा करके एक मार्क्स मिलेगा। और फिर उसके बाद अगर आप उसको एक्सप्लेन करते हो तो उस पर आपको बाकी का एक मार्क मिलेगा। और आप इसमें कौन-कौन सी मूर्ति शिल्प को यूज़ कर सकते हो तो मैंने आपको बताया था ट्रिम्प ऑफ लेबर यानी कि डीपी राय चौधरी का मूर्ति शिल्प, संथाल परिवार रामकिंकर बैज का मूर्ति शिल्प और क्राइड अनहियर्ड यानी अनसुनी चीखें अमरनाथ सहगल का मूर्ति शिल्प एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब बात थी आपके दो ग्राफिक कलाकार की और उनके वर्क की, तो इसी तरह से अगर तुम दो ग्राफिक प्रिंट्स के नाम बताते हो तो आपको एक नंबर मिल जाएगा और उसमें कौन सा मटेरियल और मेथड यूज़ हुआ है वो बताते हो तो आपको फिर से आधा आधा करके एक नंबर मिल जाएगा और बाकी अगर आप उसको एक्सप्लेन करते हो तो बाकी का एक मार्क्स और मिल जाएगा।
तो इस तरह से अभी बात हो रही है यहाँ पे किन किन को आप एक्सप्लेन कर सकते हो, तो चिल्ड्रन जो कि सोमनाथ होर का है, ऑफ वॉल्स यानी कि दीवारों से सरोकार जो कि अनुपम सूद का है, मैन वुमेन एंड ट्री जो कि लक्ष्मणा गौड़ का है, और देवी जो कि ज्योति भट्ट का है। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, जिसके अंदर अगर आप आर्टिस्ट का नाम बताओगे तो आपको आधा नंबर मिलेगा, और उनका आर्ट वर्क अगर आप बताओगे तो आधा नंबर मिलेगा, और अगर उनके आर्ट वर्क को आपने एक्सप्लेन किया तो आपको एक मार्क्स मिलेगा। और कौन से आर्टिस्ट की बात हो रही थी यहाँ पे? यामिनी रॉय की बात हो रही थी। और उनका कोई सा भी आर्ट वर्क आप ले सकते हो, जैसे अगर आपने मदर एंड चाइल्ड ले लिया तो अब उन्होंने उनके एलिमेंट्स ऑफ आर्ट, उनकी कला पर आधारित चार लाइनों में उसको डिस्क्राइब करने बोला था, तो वो आप ले सकते हैं पॉइंट, लाइन, शेप, कलर या फिर टोन में से कोई भी चार। क्वेश्चन नंबर फोर जो कि था आपका राजा रवि वर्मा पर बेस, तो अगर आप उनके किसी भी आर्ट वर्क का नाम बताओगे तो आधा नंबर मिलेगा, उसको डिस्क्राइब करोगे तो डेढ़ नंबर मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको पूरे दो नंबर क्वेश्चन नंबर फोर में मिल जाएंगे। इसी तरह से अगर आप नेशनल फ्लैग को डिस्क्राइब करोगे तो एक नंबर तो उसका ट्राई कलर को एक्सप्लेन करने के लिए और एक नंबर उसके चौबीस तिलियों वाले चक्र को एक्सप्रेस करने के लिए मिलेंगे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे, जो कि होने वाला है आपका तीन नंबर का। तो इसके अंदर अगर आप पेंटिंग को पहचान लेते हैं तो आधा नंबर, उसके आर्टिस्ट को पहचान लेते हैं तो आधा नंबर, और उसके अंदर जो भी सब्जेक्ट है, मैटर है, जो भी चित्रकार ने बनाने की कोशिश की है उसको अच्छे से जो भी पूछा है उसको बताते हो अच्छे से तो उस पर दो नंबर, तो टोटल तीन नंबर इस तरह से आपको क्वेश्चन नंबर फोर पे मिल जाएंगे। ये और वाला प्रश्न है दोस्तों, अगर ऊपर वाला ना है तो आप नीचे वाला कर सकते हो। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर पाँच भी आपका तीन नंबर में ही है। इसके अंदर भी आपको पेंटिंग को पहचानना है। अगर आप पेंटिंग और आर्टिस्ट दोनों को पहचान लेते हो तो एक नंबर, और अगर उसके अंदर कौन से भाव दिए गए हैं उसको पहचान लेते हो तो आधा नंबर। सेंट्रल में जो फीमेल की फिगर है उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हो तो आधा नंबर, और एस्थेटिक क्वालिटी यानी कि सौंदर्य क्वालिटीज़ को अगर आप एक्सप्लेन कर देते हो सही से तो एक नंबर उस पर मिल जाता है। इस तरह से आपको पूरे तीन नंबर इस क्वेश्चन पे मिल जाएंगे मदर टेरेसा वाले पे।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका जो आपको बंगाल शैली पर ऐसे लिखना है। यहाँ पर चार नंबर कैसे डिवाइड किए गए हैं, तो एक नंबर अगर आप उसका उद्भव विकास बताओगे, एक नंबर अगर आप उसका आर्टिस्टिक महत्व बताओगे, एक नंबर अगर आप बताओगे कि उन्होंने भारतीय कला को किस तरह से इसमें प्रमोट किया, आगे बढ़ाया, और एक नंबर जब आप एक्सप्लेन करोगे अपने फेवरेट आर्टिस्ट को और उसके आर्ट वर्क को। तो इस तरह से चार नंबर आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स में मिलेंगे। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी और आप इस वीडियो की मदद से बहुत ज़्यादा मार्क्स अचीव कर पाएंगे अपने फाइनल एग्ज़ाम में। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।